नमस्कार, Laxmi Narayan Jyotish Kendra में आप सभी का स्वागत है। मैं आचार्य डॉक्टर एपी शुक्ला। अब से हर महीने का मासिक राशिफल जाएगा, जैसे साप्ताहिक जाता है उसी तरीके से मासिक राशिफल जाएगा हर महीने। देखिए, इस कार्यक्रम में अगर कहा जाए स्वास्थ्य से संबंधित चीजों पे चर्चा, शिक्षा से संबंधित चीजों में चर्चा, बिजनेस से संबंधित चीजों में चर्चा, कैरियर से संबंधित चीजों में चर्चा, चाहे वो विवाह हो, चाहे वो मान सम्मान हो, कोर्ट कचहरी, वाद विवाद, तनाव, प्रेम, सभी चीजों पे चर्चा करेंगे। हर महीने के हिसाब से मैं राशिफल भेजूंगा, मासिक राशिफल। मेरा ये कार्यक्रम आपकी चंद्र राशि पे आधारित होगा। चंद्रमा जहां पर भी जन्म कुंडली में बैठा है वो आपकी चंद्र राशि हुई। अगर आपको अपनी राशि का नहीं पता तो नाम राशि के आधार पर भी इस कार्यक्रम को देख सकते हैं। देखिए, ये महीना अप्रैल का बेहद खास है। खास क्यों है? गुरु अपनी राशि का परिवर्तन करने जा रहे हैं। बारह महीने में एक बार, मतलब एक साल में एक बार देवगुरु बृहस्पति राशि का परिवर्तन करते हैं। इस महीने में अगर कहा जाए गुरु राहु का चांडाल नामक दुर्योग बनेगा। सूर्य अगर कहा जाए चौदह तारीख का, चौदह तारीख तक का मीन राशि में रहेगा, उसके बाद मेष राशि में। मेष राशि सूर्य की अपनी ही राशि है जिसमें सूर्य को बल मिलता है। सभी ग्रहों को देखते हुए मासिक रा, रा, मासिक राशिफल मैं आपको बताऊंगा एक एक करके सारी आ, सभी राशियों के बारे में। बात करते हैं Mithun Rashi वालों के लिए। देखिए, Mithun Rashi वालों के लिए अगर कहा जाए आपकी राशि का स्वामी बुध है। बुध कहीं ना कहीं हफ्ते की शुरुआत में लाभ में रहेगा और लगभग लगभग चौदह पंद्रह तारीख तक रहेगा। बुध राहु का योग धनदायक है, आकस्मिक धन लाभ को दिखाता है। निवेश निवेश से संबंधित चीजें अच्छी हैं, वो किसी भी प्रकार का निवेश हो, निवेश या निवेश से संबंधित चीजें अच्छी दिख रही हैं। कार्यक्षेत्र में बढ़ोतरी को दिखाता है। धन का आवागमन अच्छा रहेगा और बना रहेगा। कोई ऐसा आपको रास्ता मिल सकता है, कोई ऐसी नौकरी या ऐसा व्यवसाय इस महीने में मिल सकता है जो आपको स्थायी बनाए। ठीक है, प्रयास अपनी तरफ से जारी रखिएगा। भाग्य का पूर्ण रूप से साथ मिलेगा। यात्राओं से संबंधित चीजों में भी लाभ है। अगर आप यात्रा करना चाहते हो, खासकर अगर कहा जाए लंबी यात्रा, लंबी यात्रा विदेश की यात्रा हो गई, घर से हजार पाँच सौ किलोमीटर दूर जाके काम कर रहे हैं, वो यात्रा लंबी यात्रा कहलाती, उसके लिए समय बेहतर है। व्यवसाय या कार्यक्षेत्र या नौकरी से संबंधित पीछे के अटकाव इस महीने में कम होंगे और कहीं ना कहीं बढ़ोतरी होगी। रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन, इससे संबंधित चीजों में विकल्प खुलेंगे। ये आपको मिलता हुआ दिख रहा है। हो सकता है स्वतः मिल जाए या हो सकता है आपको प्रयास करना पड़े। कैरियर से संबंधित, नौकरी से संबंधित चीजों के लिए समय बेहतर है। जिन लोगों के पास नौकरी नहीं है, नौकरी में परिवर्तन करना चाह रहे हैं, ऐसे में कहा जाएगा कि मंगल आपकी राशि के ऊपर इस समय पे गोचर करेंगे, जो कि लाभ के भी स्वामी हैं।
दो जगहों के स्वामी है, एक नौकरी एक लाभ। दोनों के स्वामी होने के कारण कहीं ना कहीं व्यक्ति की तरक्की और नौकरी से संबंधित चीजों में बाधाएं कम करेंगे और कहीं ना कहीं ऐसे स्रोत देंगे जिससे आप जो है आगे बढ़ सकें। विवाह की अगर बात करें, वैवाहिक जीवन की बात करें तो बेहद अच्छा है। जीवन साथी का सुख मिलेगा, समय देंगे जीवन साथी को, जीवन साथी की राय ले लीजिएगा। अगर आपका विवाह हो चुका है तो राय ले लीजिएगा। कहीं पे भी कोई समस्या आती है, रुकते हैं, फंसते हैं, तो उसके लिए समय बेहतर है। और सबसे बड़ी चीज होती है कि मान सम्मान, प्रसिद्धि, शारीरिक ऊर्जा, ये पूर्ण रूप से आपके अंदर बनी रहेगी और मान सम्मान प्रतिष्ठा की बढ़ोतरी होगी। किसी भी प्रकार का कोई भी काम करिएगा, धैर्य से तसल्ली से करिएगा और कहीं ना कहीं ये समय दिखाता है कि आप धैर्य से तसल्ली से करेंगे। एक बस छोटा सा निवेदन है, इस महीने में जल्दबाजी मत करिएगा। ये महीना अच्छा है, आराम से तसल्ली से काम करिएगा, स्थिर होकर काम करिएगा तो अच्छे परिणाम देंगे। किसी प्रकार का कोर्ट कचहरी वाद विवाद अगर चल रहा है, देवगुरु बृहस्पति अगर कहा जाए दसम भाव में गोचर करेंगे सूर्य के साथ, ऐसे में कहा जाएगा कि महीने के मध्य तक का ये 15-20 दिन का सफर समय, मतलब 20 तारीख तक का समय, 1 तारीख से ये समय कोर्ट कचहरी वाद विवाद से अपने आप को बचाने का समय है। और पीछे से अगर चल रही थी तो उसमें कहीं ना कहीं सफलता का समय है। किसी से कोई वाद विवाद तनाव है तो ये तनाव का समय जो है दूर हो जाएगा। वाद विवाद कहीं ना कहीं दूर होता हुआ इस महीने में दिख रहा है। लोगों का सहयोग मिलेगा, किसी करीबी व्यक्ति के कारण आपकी चीजें बनेंगी। घर का पूरब दिशा और घर के उत्तर दिशा, दो दिशाएं ऐसी हैं जो अधिक लाभ को दिखाती है। जो लोग एनजीओ का काम करते हैं, टीचिंग का काम करते हैं, मार्केटिंग से संबंधित काम करते हैं, फिल्म इंडस्ट्री या कला से संबंधित क्षेत्र में हैं, जो लोग एक्सपोर्ट इंपोर्ट से संबंधित काम करते हैं, जो लोग विदेश से संबंधित काम करते हैं, उन लोगों के लिए बेहतर समय है। जो लोग विदेश में हैं, वहां पर बसना चाह रहे हैं, उनके लिए समय बेहतर कहलाएगा। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। पीछे से अगर कोई बीमारी चल रही है तो कहीं ना कहीं शनि का भाग्य में होना बीमारियों में कमी को दिखाता है। ऐसे में ये अप्रैल का महीना Mithun Rashi वालों के लिए अच्छा और कहीं ना कहीं लाभकारी दिख रहा है। कुछ उपाय मैं जरूर बताता हूं, उन उपायों करिएगा और लाभ में बढ़ोतरी होगी। इस महीने में अगर कहा जाए दुर्गा चालीसा नित्य सुबह के समय रोज करिएगा। दुर्गा चालीसा नित्य सुबह के समय रोज करिएगा। कोशिश ये करिएगा कि बृहस्पतिवार वाले दिन विष्णु जी के मंदिर में या लक्ष्मी नारायण के मंदिर में जाके मीठा भोग चढ़ाइए। अगर वो घर का बना हुआ है तो बहुत अच्छा है, नहीं तो बाहर का कुछ भी हो सकता है, लड्डू हो या कुछ भी हो सकता है। फिर नमस्कार।